Good morning students. How are you? All are fine? Good? Okay. बच्चे today we are going to start our new topic that is punctuation. PUNCTUATION क्या होती है बच्चे? PUNCTUATION कुछ साइंस होते हैं like full stop, question mark, apostrophe, hyphen, comma, semicolon. हम इन साइंस को कब, कैसे और कहाँ यूज करते हैं ये सब हम PUNCTUATION में देखते हैं। ठीक है, अभी हम आपकी बुक से देखेंगे कि PUNCTUATION क्या होती है और PUNCTUATION का यूज कैसे और कहाँ किया जाता है। You know we use the full stop. आप बच्चे फुल स्टॉप का यूज करते हो जो कि PUNCTUATION का ही एक पार्ट है। ठीक है, ये एक PUNCTUATION साइन है। To mark the end of a sentence, किसी सेंटेंस को एंड करने के लिए। टू मार्क एब्रीवेशंस, एब्रीवेशंस क्या होता है? शॉर्ट फॉर्म्स। क्या होता है? Short forms. Short forms like, अब मैंने लिखा हुआ है पीएम, ठीक है, इसको मैंने शॉर्ट में लिख दिया। Example, the meeting will begin at 2:30 PM, so don't be late. एक तो बच्चे ये सेंटेंस कंप्लीट हुआ तो मैंने इसके एंड में क्या लगाया? Full stop. जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया, end of a sentence we use full stop. और जो शॉर्ट फॉर्म, अब मुझे ए एम लिखना है, ए डॉट एम डॉट, ठीक है, तो ये भी क्या है? Full stop. ये किसको शो करते हैं? शॉर्ट फॉर्म्स को। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट क्या है? We use the question mark to mark the end of a question. मैंने आपको भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले बताया था ना, PUNCTUATION कुछ साइंस होते हैं like full stop, question mark. अब आपने देखना है क्वेश्चन मार्क कैसे यूज होता है। Example, who is that boy wearing a blue cap. जब आपका सिंपल सेंटेंस एंड हुआ था तो आपने फुल स्टॉप लगाया था, जिसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाए। आपने लास्ट वीडियो में क्वेश्चंस का चैप्टर पढ़ा था ना, आस्किंग क्वेश्चंस, ठीक है, डब्ल्यू एच की फैमिली से भी हम क्वेश्चन पूछते हैं, हाउ से भी पूछते हैं, हेल्पिंग वर्ब से भी पूछते हैं, तो उनके एंड में क्या लगता है? Question mark. Understand? We use the capital letter to begin a sentence और a question, to begin all proper nouns, to write the pronoun I.
ये हम सबको पता है बच्चे, जब भी हम कोई सेंटेंस शुरू करते हैं, चाहे वो सिंपल सेंटेंस है चाहे वो क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, उसका फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है। और नाउन, एक होते हैं कॉमन नाउन, एक होते हैं प्रॉपर। कॉमन नाउन हमेशा हम स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं और प्रॉपर नाउन में हमेशा फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखा जाता है। और आई, आई हमेशा ऐसे लिखा जाता है जब हमने इसको इंडिविजुअल लिखना है। लेकिन अगर मुझे अभी लिखना है इंडिया, तो मैंने क्या किया, फर्स्ट लेटर में तो आई को कैपिटल रखा, लेकिन बाद में बीच में इसको क्या कर दिया, शॉर्ट। लेकिन अगर मेरा आता है राम एंड आई, जहाँ मुझे आई अकेला लगाना है तो मैं ये वाला आई यूज करूँगी, ठीक है, कैपिटल वाला। Example, my mother is going to Pune next week. देखो आप, माई का एम कैपिटल है, first letter capital, sentence end हुआ तो फुल स्टॉप क्योंकि ये सिंपल सेंटेंस था। और यहाँ पे पुणे का पी कैपिटल क्योंकि पुणे एक पर्टिकुलर कंट्री का नाम है, यानी ये एक प्रॉपर नाउन है, ठीक है। Are you going with her, क्या आप उसके साथ जा रहे हो? यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ रहे हो तो आपने क्या लगाया, question mark. We use the exclamation mark, exclamation mark like this, एक लाइन उसके नीचे dot. After interjections and after sentences expressing emotion. Interjection क्या होते हैं? हुर्रा, अलास, ओ, आउच, यानी जिनसे आपके एक्सप्रेशन शो हो। आप हुर्रा कब बोलते हो? जब आप बहुत खुश होते हो। अलास जब कोई दुख की बात होती है, है ना। ओ, ओ गॉड, कितनी बारिश हो रही है, आउच कितना गर्म था। आप इस तरह के जब एक्सप्रेशन देते हो तो उनको हम बोलते हैं इंटरजेक्शन। और जहाँ ये इस तरह के इंटरजेक्शन वर्ड्स आते हैं हम क्या लगाते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क, अपने इमोशन को दिखाने के लिए। Example, hurrah what a stupendous victory. अब हमने हुर्रा, ये इंटरजेक्शन वर्ड था, इसके बाद भी एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज किया। अब हमने यहाँ पे what a stupendous victory के बाद क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया, हमने इंटरजेक्शन का यूज किया क्योंकि यहाँ पे हम क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, यहाँ पे हम अपने इमोशन शो कर रहे हैं। Next, we use the comma to separate a series of words in a sentence. बच्चे अब आता है कोमा। मैंने आपको बताया था PUNCTUATION मार्क्स कौन कौन से होते हैं, full stop, question mark, exclamation mark, apostrophe, comma. अब हम देखते हैं कोमा कहाँ यूज होता है। अभी तक हमने देखा फुल स्टॉप, क्वेश्चन मार्क और एक्सक्लेमेशन का यूज कहाँ हुआ था। अब हम देखेंगे कोमा का use. The farmer planted tomatoes, onions, potatoes, carrots and radishes in his field. अब आप देख रहे हो बच्चे, इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स के नेम आए हैं, तो इन सारी वेजिटेबल्स को अलग-अलग किया गया बाय यूजिंग कोमा। अगर मैं इसको ऐसे लिख देती, the farmer planted tomatoes, onions, potatoes, carrots and radishes in his field, It's looking bad. अब मेरे को इसको बीच में डिफरेंस दिखाना है, थोड़ा स्पेस दिखाना है, तो मैं क्या करूंगी, कोमा का यूज करूंगी। ठीक है, नेक्स्ट है अपोस्ट्रोफी। बच्चे कोमा क्या होता है, नीचे लगता है, और अपोस्ट्रोफी हमेशा ऊपर लगता है। कैसे? To use the apostrophe mark with an S to show possession. जैसे पोजेशन दिखाने के लिए, पोजेशन क्या होता है, ये मेरी है, ये पेन मेरा है, ये बुक मेरी है। जब आप इस तरह के एक्सप्रेशन देते हो, in contractions with am, is, are, have and will. ठीक है, आपने कंट्रैक्शंस, जब आपने I will complete ना लिख के शॉर्ट में लिख देना है। कैसे, जैसे अब मुझे ये नहीं लिखना I will, तो मैं कैसे लिख दूंगी, I apostrophe double L, I will. Example में देखते हैं, अब ये क्या है, we will. इन्होंने we will complete ना लिख के कंट्रैक्शन फॉर्म में लिखा, we will have to return Sameer jacket. किसकी जैकेट है ये पर्टिकुलर, समीर की। तो समीर के बाद एपोस्ट्रोफे ऊपर और नीचे साथ में क्या लग गया, S. It does not fit him, ये उसको फिट नहीं होती। अब यहां पे भी देखो आप डज not को कंप्लीट ना लिख के डज और एन के बाद एपोस्ट्रोफे का यूज करके टी। ठीक है, तो आप बच्चे ये डिफरेंट डिफरेंट साइंस बने हुए हैं। ये कहता है I am a full stop, you use me to mark the end of a sentence, to mark abbreviations. पीछे पढ़ा अभी हमने, एग्जाम्पल देखो, uncle will visit us at 5 PM this evening. Sentence complete हुआ तो फुल स्टॉप और पीएम को शो करने के लिए आपने क्या किया, फुल स्टॉप का यूज, यानी एब्रीवेशन यूज की शॉर्ट फॉर्म। ये कहते हैं I am exclamation mark, पीछे इसका भी बताया मैंने किसके साथ यूज होता है ये, यू यूज मी, आप मुझे किसके साथ यूज करते हो, आफ्टर इंटरजेक्शंस। इंटरजेक्शन मैंने बताया जो हमारे इमोशंस को शो करते हैं, like hurrah, alas, ouch, oh. After sentences, कुछ आपके एक्सक्लेमेशन वाले सेंटेंसेस हैं। एक्सप्रेसिंग इमोशन, जिसमें आप इमोशन दिखा रहे हो। Example, wow what a pretty dress. ठीक है, आपने वाव आपका इंटरजेक्शन आया और what a pretty dress, ये सेंटेंस कंप्लीट हुआ जिससे हमें क्या पता चल रहा है, हम एक्सप्रेशन दे रहे हैं वाव, तो ये क्या लग गया, एक्सक्लेमेशन मार्क। ठीक है, इधर देखिए I am a question mark, ये कहते हैं मैं क्वेश्चन मार्क हूं। You use me at the end of questions, ये मैंने आपको आस्किंग क्वेश्चंस वाले चैप्टर में भी बताया था और इसमें भी बताया। Example, where are you going, जब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछता है तो उसके एंड में आप क्या लगाते हो, क्वेश्चन मार्क।
ये कहता है I am a comma, मैं कोमा हूं। You use me. Separate a series of words in a sentence. Separate a series क्या होता है? जब आपको बच्चे, जैसे मैंने कहना है Ram, Shyam and Mohan are friends, तो मैं क्या करूंगी, Ram comma Mohan and Shyam are friends. जब मैंने इनको तीनों को अलग अलग कर दिया, ठीक है। I am a capital letter, you use me. यहाँ पे आई क्या कह रहा है कि मैं तो कैपिटल लेटर हूं। जब आप टू बिगिन अ सेंटेंस, जब आप सेंटेंस स्टार्ट करते हो, to begin all proper nouns, proper nouns के साथ, to write the pronoun I, जब आपने आई को इंडिविजुअल लिखना है। बच्चे ये मैंने अभी पीछे सब आपको एक्सप्लेन किया। To begin each new line of poetry, जब आप पोएट्री लिखते हो और हर बार आई आ रहा है तो आपने उसको हमेशा कैपिटल लिखना है। Example, our former president doctor Abdul Kalam address students at the IIT Mumbai. अब यहाँ आईआईटी को इन्होंने किसमें लिखा, कैपिटल में, ठीक है। I am a hyphen, hyphen क्या होता है, जो ऐसे लगता है। You use me to join two और more words to make a new words. जब आप क्या करते हो, एक वर्ड बनाने के लिए मुझे यूज करते हो। लाइक मेरे को लिखना है एग्जाम्पल में 29, 20 hyphen 9, hide and seek, hide hyphen and hyphen and seek, mother in law, mother hyphen in hyphen law. जब मैंने बच्चे टू वर्ड्स को ज्वाइन करना है लेकिन एक नया वर्ड बनाना है तो मैं किसका यूज करती हूँ, hyphen. I am an apostrophe mark, apostrophe का भी पीछे बताया ना। You use me with an S to show that a thing or a person belongs to one person, the boy's book. बताया पोजेशन कि जो चीज जिससे जुड़ी हुई हो वो क्या कहता है, ये मेरी है। With plural nouns ending in S, the boys books, जब आपका नाउन प्लूरल हो। With an S for plural nouns that don't end with S, the children's books. बच्चे जो चिल्ड्रन होता है ना वो अपने आप में प्लूरल है, उसके साथ हम एस का यूज नहीं करते। हम कभी भी ये नहीं कहते चिल्ड्रंस बुक। हम हमेशा अगर मुझे लिखना है चिल्ड्रंस बुक तो मैं कैसे लिखूंगी, चिल्ड्रन एपोस्ट्रोफे एस। इससे क्या है, children's books. When you shorten not, am, is, are, will and so forth. बताया ना जब आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। Example, these are Maisha's books, aren't they? Yes they are. देखो यहाँ पे आर नोट को कंप्लीट ना लिख के आरंट बना दिया और यहाँ पे they are को कंप्लीट ना लिख के दे आर. ठीक है बेटा, अभी हमने बुक से अच्छे से ये पढ़ा कि PUNCTUATION मार्क्स क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं और कहां कहां हम इनका यूज करते हैं। अब हम इनको एक्सरसाइज में यूज करते हैं।
Exercises number 1, rewrite the sentences using capital letters wherever required. आपने क्या करना है, कैपिटल लेटर का यूज करना है जहां पर इसकी जरूरत है। A part, America was discovered by Christopher Columbus. देखो बच्चे, अमेरिका जो है प्रॉपर नाउन है, इसलिए अमेरिका फर्स्ट लेटर भी है सेंटेंस का, तो आपने इसको क्या करना है, ए कैपिटल। और यहाँ पे चेरिस्टोपर कोलंबस किसी का नाम है, ठीक है, और नाम हमेशा फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखा जाता है। चेरिस्टोपर का सी कैपिटल और कोलंबस का भी सी कैपिटल लिखेंगे, ठीक है। B part, the sun temple is in Konark in Odisha. देखो बच्चे, एक फेमस टेम्पल है the sun temple, it means ये एक प्रॉपर नाउन है, तो द का टी कैपिटल, सन का एस कैपिटल, टेम्पल का टी कैपिटल। और यहाँ पे कोणार्क एक प्रॉपर प्लेस की बात है, तो कोणार्क का के कैपिटल और ओडिशा का ओ कैपिटल लिखेंगे, ठीक है। C part, doctor Rajendra Prasad was the first president of India. Doctor Rajendra Prasad एक पर्सन का नाम है, तो डॉक्टर का डी कैपिटल, और डॉक्टर हमने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा है तो इसके बाद फुल स्टॉप। राजेंद्र का आर कैपिटल, प्रसाद का पी कैपिटल। प्रेसिडेंट है वो पर्टिकुलर की बात हुई, प्रेसिडेंट का पी कैपिटल और इंडिया का आई कैपिटल। बताया था ना, जब मुझे इंडिया लिखना है, जब मेरा इंडिया मुझे आई से स्टार्ट करना है तो मैं कैपिटल लिखूंगी। D part, the river Seine flows through France. अभी एक पर्टिकुलर रिवर की बात है, द रिवर, ठीक है, सेन। द का टी कैपिटल इसलिए किया क्योंकि ये सेंटेंस के बिगनिंग में आया है। अब रिवर का नाम क्या है, साइन। हमने यहाँ पे रिवर का आर कैपिटल नहीं किया, रिवर तो एक कॉमन नाउन है, लेकिन साइन यहाँ पे नाम दिया गया तो इसलिए इसका एस कैपिटल। और फ्लोस थ्रू फ्रांस, फ्रांस भी एक पर्टिकुलर कंट्री का नाम है तो इसलिए फ्रांस का एफ क्या हो जाएगा, capital. E part, the Himalayas lies to the north of India. The Himalayas एक पर्टिकुलर माउंटेन का नाम है तो द का टी कैपिटल, हिमालयाज का H capital. The proper noun नहीं है, द हमने क्यों कैपिटल किया है, द का टी कैपिटल क्यों किया है, क्योंकि ये सेंटेंस के स्टार्टिंग में आया है। और लास्ट में क्या है, इंडिया, इंडिया का आई कैपिटल, ठीक है। F part, in London we visited the house of parliament. इनका आई कैपिटल, लंदन का एल कैपिटल। इसके बाद आपको कोमा दिया हुआ है, कोमा लगाएंगे। We visited the house of parliament. House of parliament एक पर्टिकुलर हाउस का नाम है, इसीलिए हाउस का एच कैपिटल और पार्लियामेंट का P capital.
G part, every Sunday evening Mister Sen goes to the cinema. Every का ई कैपिटल, संडे का एस कैपिटल, मिस्टर का एम कैपिटल, सेन का एस कैपिटल। अब आपने मिस्टर पूरा ना लिख के शॉर्ट लिखा है तो उसके बाद भी आपने फुल स्टॉप लगाया। और आपने बच्चे मिस्टर का एम क्यों कैपिटल किया? क्योंकि एक टाइटल है, आपने किसी के नाम से पहले क्या दिया? टाइटल दिया। तो एवरी का ई कैपिटल, संडे एक पर्टिकुलर डे का नाम है तो इसीलिए इसका एस कैपिटल, मिस्टर एक टाइटल है और आपने शॉर्ट में भी लिखा है तो मिस्टर के बाद फुल स्टॉप, सेन का एस कैपिटल क्योंकि ये पर्टिकुलर किसी का नाम है। ठीक है। H part, the Bible is the holy book of Christians. The का टी कैपिटल, बाइबल एक पर्टिकुलर बुक का नाम है तो बाइबल का बी कैपिटल, और क्रिश्चियंस जो है वो एक रिलीजन की बात है, पर्टिकुलर रिलीजन की बात है, तो इसलिए क्रिश्चियंस का सी कैपिटल। ठीक है। I part, Earth Day is observed on April 22। Earth का ई कैपिटल, डे का डी कैपिटल क्योंकि एक पर्टिकुलर डे की बात है, और, और अप्रैल का ए कैपिटल क्योंकि अप्रैल एक पर्टिकुलर मंथ की बात की गई है। ठीक है बच्चे, ये आपने पहले भी पढ़ा था कि प्रॉपर नाउन का हमेशा फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। ठीक है, आपको समझ में आया PUNCTUATION क्या होता है?